Hi guys, I am Sandeep, welcome to Xmart Tutorial. आज का टॉपिक है how to identify tense. किसी भी सेंटेंस को देखते आप कैसे बताइएगा कि यह किस Tense से बिलोंग करता है। इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एकदम नया ट्रिक्स, जिसे आप देखते ही बता दीजिएगा कि यह किस से, कोई भी सेंटेंस है जो किस Tense से है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले है क्या हमारा Tense. तो Tense को कितने भागों में बांटा गया है तो तीन भागों में, Present Tense, पास्ट Tense और फ्यूचर Tense. Tense को कितने भागों में बांटा गया है तो तीन भागों में, Present Tense, पास्ट Tense और फ्यूचर Tense. फिर Present Tense की बात करें तो Present Tense को चार भागों में बांटा गया है, present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और Present perfect continuous tense. इसी तरह पास्ट Tense को भी चार भागों में बांटा गया है, past indefinite, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. अगर फ्यूचर Tense की बात करें तो फ्यूचर Tense को भी चार भागों में बांटा गया है, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. तो इस तरह हमें, आ, मैं आपको कितने भागों में बताऊंगा तो बारह भागों में सभी को अलग-अलग बताऊंगा। जिस तरह आप किसी भी सेंटेंस को देखते हैं आप बता दीजिएगा कि Present Tense के कौन सा पार्ट है, पास्ट Tense का कौन सा पार्ट है और फ्यूचर Tense का कौन सा पार्ट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आप ध्यान से देखते रहिए। देखिए इस सेंटेंस मैंने कुछ आपको सेंटेंस दिया हुआ है जिसे आपको देखकर बताना है कि आप कैसे बताइएगा कि यह किस Tense से बिलोंग करता है। जैसे पहला हमारा एग्जाम्पल है Ram swims in the river. क्या बता सकते हैं कि यह कौन सा Tense है? इसी तरह आपको दूसरा सेंटेंस भी दिया हुआ है, जैसे they water in the field, you are drawing a picture, she has reach the station, we have been playing football for two hours, you are speaking English. मैंने आपको कितने छः एग्जाम्पल दिए हैं। क्या आप अगर जानते हैं तो ठीक है, अगर नहीं जानते हैं तो पहले मैं आपको इसको बता देता हूँ इस ट्रिक से जो आप बता सकते हैं कि क्या किस सेंटेंस किस Tense से है। तो चलिए पहले हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इसे फिर से बनाएंगे।
चलिए तो अभी हम बात करते हैं सिर्फ Present Tense की, एक एक करके हम सभी के देखेंगे। तो पहले है हमारा क्या, Present Tense। तो Present Tense में कितने पार्ट्स होते हैं? चार पार्ट्स होते हैं। तो पहला हमारा है सब्जेक्ट, वर्ब वन और ऑब्जेक्ट। दूसरा है सब्जेक्ट, इज या एम या आर, वर्ब का चौथा रूप और ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट, हैव या हैज, वर्ब थ्री, ऑब्जेक्ट। मानी माने ये जितना भी आप देख रहे हैं, जो हमारा मैंने आपको रूल दिया है, वो सिर्फ किससे बिलोंग करते हैं, तो Present Tense से। अगर ऐसे किसी भी सेंटेंस में आपको ये सभी दिखे तो वो कौन सा Tense होगा, Present Tense का होगा। चल ये उसके बाद में हम Present Tense के चारों भागों को एक एक करके देखते हैं। तो पहला Present Tense में कौन सा है, Present indefinite tense। तो अब इसमें आप ध्यान से देखिए कि किसी भी सेंटेंस को आप अगर देखिएगा तो कैसे बताइएगा कि वह Present indefinite tense का होगा। इसके लिए पहला हमारा ट्रिक क्या है, आपको किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब का पहला फॉर्म और ऑब्जेक्ट दिखे तो वह कौन सा Tense का होगा, तो Present indefinite tense का। मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया था कि अगर कोई सिंगुलर नाउन या ही सी इट या कोई नेम रहता है तो उसमें वर्ब के साथ एस या ई एस जुड़ा रहता है। उसी तरह बात करते हैं हम, अगर कोई सेंटेंस निगेटिव हो तो आप कैसे बताइएगा कि वह Present indefinite tense का होगा। तो उसको देखने के लिए यहाँ पर आप देखिए सब्जेक्ट होना चाहिए। अगर सेंटेंस निगेटिव है, अगर Present indefinite tense में अगर कोई भी सेंटेंस निगेटिव होता है तो उसको कैसे पहचानिएगा कि वह Present indefinite tense का है। तो उसमें आपको देखना है सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आपको वहाँ पर निगेटिव है इसीलिए डू नॉट या डज नॉट लगेगा और उसके बाद वर्ब का पहला फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अगर ये सभी रहें तो वो क्या होगा, Present indefinite का निगेटिव Tense है। उसके बाद उसी तरह कुछ सेंटेंस है जो इंट्रोगेटिव होते हैं लेकिन वो क्या किसके अंतर्गत आते हैं, तो Present indefinite tense के। तो वैसे सेंटेंस को कैसे पहचानिएगा, तो उसके सेंटेंस में सबसे पहले डू या डज लगा होता है, उसके बाद सब्जेक्ट और वर्ब का पहला रूप और ऑब्जेक्ट रहता है, तो वो भी क्या होता है, Present indefinite tense का होता है। जैसे मैंने आपको तीनों का तीन एग्जाम्पल दे दिया हुआ है। जैसे पहला देखते हैं हम, पहले क्या है हमारा, कोई भी सिंपल सब्जेक्ट है, तो उसके बाद क्या है, राम रीड ए बुक, तो हमारा सब्जेक्ट क्या हो गया, राम। उसके बाद कौन सा, वर्ब का पहला फॉर्म, तो रीड, ऑब्जेक्ट क्या हो गया, तो बुक, तो राम रीड ए बुक, मतलब ये मेरा कौन सा सेंटेंस है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का। उसके बाद है दूसरा सेंटेंस है Ram do not read a book, तो राम क्या हो गया, सब्जेक्ट। अगर निगेटिव सेंटेंस है, डू नॉट किसके अंदर में आता है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में डू नॉट या डज नॉट। वर्ब का पहला फॉर्म, तो पहला फॉर्म दिया हुआ है रीड अ बुक। उसके बाद क्या है, do Ram read a book, तो डू किसमें लगाते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। तो डू राम रीड का पहला फॉर्म, तो यहाँ पर हो गया आपका पहला फॉर्म ऑब्जेक्ट। अगर ऐसे सब सेंटेंस आपको दिखेंगे तो वो कौन सा टेंस के होंगे, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के। अब हमारा है Present continuous tense को कैसे पहचानिएगा कि कौन सा सेंटेंस Present continuous tense का है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा ट्रिक है। वहाँ पर आपको सब्जेक्ट देखना है और इज एम आर में से कोई एक होना चाहिए, सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है, और वर्ब का चौथा रूप और ऑब्जेक्ट। जैसे कि यहाँ पर देखिए आई हो गया हमारा सब्जेक्ट, आई के साथ क्या लगाएगा इज एम आर में से एम लगता है, वर्ब का चौथा रूप, तो हमारा क्या हो गया लर्निंग, ऑब्जेक्ट हो गया हिंदी। उसी तरह निगेटिव सेंटेंस रहेगा तो उसमें क्या कीजिएगा, नॉट को जोड़ दीजिएगा, और इंट्रोगेटिव रहेगा तो उसमें इज या जो एम आर है उसे हम सब्जेक्ट के पहले लिख देंगे। तो हम आप इस तरह से पहचान जाइएगा कि Present continuous tense कौन सा है। मैंने सबसे पहले आपको जो सेंटेंस कुछ दिखाए थे उसे मैं लास्ट में बताऊंगा, जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाए। इसे आप आराम से देखते रहिए। तीसरा है क्या, Present perfect tense. इसे कैसे पहचाने देखकर, तो आपको क्या करना है, सेंटेंस में सब्जेक्ट देखना है, उसके बाद हैव या हैज देखना है, उसके बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म होना चाहिए, तो तीसरा फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अगर कोई सेंटेंस निगेटिव है तो उसमें क्या होगा, नॉट रहेगा। अगर इंट्रोगेटिव है तो उसमें हैव या हैज है जो पहले रहेगा। जैसे एग्जांपल देखिए, I have eaten a fruits, तो आई क्या हो गया मेरा सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद हैव या हैज होना चाहिए तो आई के साथ हैव लग गया, वर्ब का कौन सा फॉर्म तीसरा, तो ईटेन फ्रूट्स हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। निगेटिव है इसलिए मैं नॉट ऐड कर दिए हैं, और वो इंट्रोगेटिव है तो इसमें क्या करेंगे, हैव या हैज को पहले लिख देंगे।
अब बात करते हैं present perfect continuous tense का। तो present perfect continuous tense को आप सेंटेंस को देखकर कैसे बताइएगा कि वो present perfect continuous tense है? तो इसके लिए भी एकदम आसान ट्रिक है। सब्जेक्ट उसमें देख लीजिए सबसे पहले, उसके बाद हैव या हैज सब्जेक्ट के पे डिपेंड करता है और उसमें बीन रहना चाहिए, ये मस्ट इम्पॉर्टेंट है। और इसमें वर्ब का कौन सा फॉर्म लगाते हैं तो चौथा फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट और सिंस फोर रहेगा। निगेटिव सेंटेंस में नॉट ऐड कर दीजिए, इंट्रोगेटिव में हैव या हैज है उसकी हम पहले लिख देंगे। एकदम आसान सा ट्रिक है। इस एग्जाम्पल की बात कीजिए तो I have been teaching English for three hours. तो सब्जेक्ट क्या है? आई। आई के साथ हैव या हैज में हैव लग गया, बीन लगेगा ही, तो यहाँ पर हो गया बीन। वर्ब का कौन सा फॉर्म? चौथा फॉर्म, तो इसलिए टीचिंग। ऑब्जेक्ट हो गया हमारा इंग्लिश, यहाँ पर सिंस या फॉर लगेगा, तो सिंस या फॉर लगेगा तो यहाँ पर थ्री इयर्स है इसलिए यहाँ पर हम फॉर लगाएंगे। निगेटिव में क्या करते हैं तो नॉट ऐड कर देते हैं और इंट्रोगेटिव में जो हमारा हैव या हैज है उसे हम पहले लिख देते हैं। तो आप इस तरह से चारों को रूल देख लिए। चलिए अब क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए हमारे पास कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, इसे हम अब क्लासीफाई करते हैं कि कैसे हम बताएंगे कि कौन सा Tense का है। तो पहला सेंटेंस है हमारा Ram swims in the river. तो इसमें देखिए पहले आपको देखना है सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट कौन हो गया हमारा राम। तो आप यहाँ पर लिखिए सब्जेक्ट। उसके बाद देखिए स्विम्स, स्विम्स वर्ब का कौन सा फॉर्म है? पहला फॉर्म में एस या ई एस लगा हुआ है, क्योंकि मैंने बताया था अगर सब्जेक्ट सिंगुलर रहता है तो उसके साथ वर्ब में एस या ई एस लगाते हैं, किसमें? तो प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense में। इसलिए यहाँ पर स्विम्स है, इन द रिवर क्या हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट वर्ब वन ऑब्जेक्ट किसका एग्जाम्पल होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense का। तो हमारा पहला क्लियर हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense. उसके बाद दूसरा सेंटेंस के बात करते हैं, they water in the field. तो हमारा दे क्या है? सब्जेक्ट है। वाटर मतलब क्या होता है? पानी पटाना। तो वो हमारा क्या हो गया? वर्ब का पहला फॉर्म ये भी है इन द फील्ड, ये क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। तो ये भी हमारा कौन सा हो गया? प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense का।
चलिए अब तीसरे सेंटेंस की बात करते हैं। You are drawing a picture. तो यू क्या हो गया, सब्जेक्ट है। इज एम आर हमारा आ गया, इज या एम या आर आपको बताए थे हम। उसके बाद क्या आ गया, ड्राइंग मतलब वर्ब का चौथा रूप, और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ये किस सेंटेंस में मैंने आपको बताया था, तो ये था हमारा Present continuous tense. तो हमारा जो तीसरा सेंटेंस है वो Present continuous tense का है। अब चौथे की बात करते हैं, तो she has reached the station. तो यहाँ पर वर्ब देखिए कौन सा फॉर्म में वर्ब है, वर्ब थ्री है, और जिसमें क्या लगा हुआ है, हैव या हैज में से कोई एक है। तो हैव हैज में किसमें हम देखते हैं, Present perfect tense का होता है, जिसमें क्या होता है, वर्ब का तीसरा फॉर्म और हैव या हैज में से रहता है। तो हमारा चौथा सेंटेंस है जो Present perfect tense का है। अब पांचवे की बात करते हैं, तो we have been playing football for two hours. देखिए आपको इसमें क्या पहले देखना है, बीन लगा हुआ है और सिंस या फोर में से फोर लगा हुआ है, इसलिए ये कौन सा हो जाएगा, तो Present perfect continuous tense. तो हमारा पांचवा सेंटेंस हो गया Present perfect continuous tense. अब हमारा लास्ट सेंटेंस है यू आर स्पीकिंग इंग्लिश. तो यू हमारा सब्जेक्ट हो गया, आर क्या होता है, इज एम आर आपको बताए थे, उसमें से कोई आर, तो यू के साथ आर लगा, और वर्ब का चौथा रूप है और ऑब्जेक्ट, इसीलिए यह हो गया Present continuous tense. तो इस तरह से आपने पूरा बन गया। अगर आप चाहते हैं तो इस पूरे सेंटेंस को कॉपी पे नोट कर लीजिए और उसके बाद आप खुद से इसे डील कर सकते हैं। तो आज के लिए इतने ही। उसके नेक्स्ट वीडियो में आपको पास्ट Tense के बारे में बताऊंगा कि आप किस तरह उसे देखकर पहचान।